Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. लेकर के आए हैं आपके लिए कुछ पीजीटी, UP PGT के कुछ स्पेशल PYQs, मतलब कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का कलेक्शन आपके लिए लेकर के आए हैं। तो आइए करते हैं कुछ स्पेशल कैटेगरी के क्वेश्चन को। ये खास क्वेश्चन UP PGT के एग्जामिनेशन में आए हुए हैं। देखिए, सबसे पहला आपको क्वेश्चन कह रहा है कि नंबर ऑफ एसिम्प्टोट बतानी है आपको। Asymptote, okay, number of asymptotes, okay, asymptotes of the curve, of the curve. अब देखिए आपको क्या कहता है कि अगर किसी कर्व में आपको एसिम्प्टोट बनाना पड़ता है तो आपको करना क्या पड़ता है उस कर्व के एसिम्प्टोट बनाने के लिए। मतलब एसिम्प्टोट का मतलब क्या होता है, जैसे ये देखिए कि कोई ये, ये जो लाइंस हैं कुछ, जैसे आप जानते हैं ना कि एक्स एक्सेस के पैरेलल और वाई एक्सेस के पैरेलल, तो ये देखिए ये जैसे एक्स एक्सेस के पैरेलल होता है, ओके, तो एक्स एक्सेस के पैरेलल अगर आपको एसिम्प्टोट्स निकालनी है कि कितनी एक्स एक्सेस के पैरेलल हैं, तो एक्स एक्सेस के पैरेलल एसिम्प्टोट निकालने के लिए, parallel to the X axis asymptote निकालने के लिए आपको क्या करना है, जो भी एक्स का टर्म है वहाँ पे आपको जो है एक्स सॉरी वाई का जो टर्म है, वाई के टर्म को आपको क्या पुट कर देना है, जीरो पुट कर देना है। एक्स एक्सेस के पैरेलल के लिए वाई इक्वल टू क्या पुट कर देना है, जीरो, ओके। और दूसरा जो है आपके पास में, अगर मतलब y इक्वल टू जीरो के साथ साथ एक चीज़ आपको और ध्यान रखनी है कि जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है इसको y इक्वल टू जीरो ट्रीट ना करके आप इसको ऐसे ट्रीट करो, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट या x का जो कोफिशिएंट है उसको आप किससे इक्वेट कर दो, जीरो से इक्वेट कर दो। ये डायरेक्टली मैं बता रहा हूँ बिना कंसेप्ट पे गए हुए। और अगर आपको, अगर ये तो हो गई पैरेलल टू एक्स एक्सेस की बात, अगर मैं आपको बोलूँ पैरेलल टू वाई एक्सेस, अगर मैं आपको बोलूँ पैरेलल टू वाई एक्सेस, अगर वाई एक्सेस के पैरेलल के आपको एसिम्प्टोट निकालने हैं तो क्या करोगे, वाई स्क्वायर के कोफिशिएंट को आप किससे इक्वेट करा दो, जीरो को। वाई स्क्वायर के कोफिशिएंट को आप किससे इक्वेट करा दीजिए, जीरो से, तो आपके पास नंबर ऑफ एसिम्प्टोट लाइंस निकल आएँगी। आइए देखते हैं, एक क्वेश्चन देखते हैं। तो आपको निकालना है नंबर ऑफ एसिम्प्टोट्स, ओके, तो नंबर ऑफ एसिम्प्टोट्स निकालना है आपको, और मैं कर्व आपके सामने दे रहा हूँ। जो कर्व मैं आपको दे रहा हूँ देखिए वो क्या है, वो कर्व आपके सामने है वाई स्क्वायर ब्रैकेट में A square minus X square plus, ये मत लीजिए इस कर्व को, थोड़ा और डिफिकल्ट करता हूँ क्वेश्चन को। क्वेश्चन लिखिए X square Y square equals to A square X square plus Y square. आपको नंबर ऑफ एसिम्प्टोट निकालने, थोड़ा इसको सिंप्लीफाई कर लो। तो X square Y square equal to A square X square plus A square Y square, ठीक है। अब आपके पास में देखिए इसको एसिम्प्टोट निकालने के लिए क्या करेंगे आप, यहाँ पे X square Y square <coughs> minus A square X square equal to कितना ले लिया आप यहाँ पे, Equal to A square Y square. यहाँ से ऐसा करने से एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट आ जाएगा, ये कितना बन जाएगा, Y square minus A square equal to A square Y square, ठीक है। अब मैंने आपको कहा था कि X parallel to X axis, parallel to X axis, X axis के पैरेलल कितने एसिम्प्टोट निकल रहे हैं, इसलिए एक्स एक्सिस का जो कोफिशिएंट है उसको जीरो से इक्वेट कर दो, तो Y square minus A square equal to zero, तो वाई इक्वल टू कितना हो गया, प्लस माइनस ए। तो कितने एसिम्प्टोट निकल करके आ गए आपके पास में, टू एसिम्प्टोट्स निकल के आ चुके हैं। दूसरा देखो कंडीशन, दूसरी कंडीशन है कि आप जो है <coughs> बात करोगे parallel to Y axis, okay, parallel to axis के लिए, तो सबसे पहले आप वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट यहाँ से अलग करो, तो इसी इक्वेशन को उठा लेता हूँ, तो क्या बन जाएगा, X square Y square minus A square X square equal to A square Y square. तो एक काम करिए, X square Y square minus A square Y square को इधर ले आइए और ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर को इधर जान दो। अब यहाँ से देखिए वाई स्क्वायर का कॉमन कितना आएगा, A X square minus A square आ जाएगा, okay, equal to A square minus X square. तो आप यहाँ से लिख सकते हैं X square minus A square equal to zero. Solve करने पर कितना आ गया, X equal to plus minus A. तो टोटल यहाँ पे दो एसिम्प्टोट ये हैं और दो एसिम्प्टोट्स आपको ये मिल रहे हैं, तो आंसर टोटल कितने एसिम्प्टोट्स बनेंगे, यहाँ पे आपके पास में चार एसिम्प्टोट्स बनेंगे। तो इस तरीके से ये एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को अगर आप जीरो कर दोगे तो एक्स एक्सिस के पैरेलल आपके पास एसिम्प्टोट्स आ जाएँगे। अगर वाई स्क्वायर के कोफिशिएंट को आप जीरो कर दोगे तो वाई एक्सिस के पैरेलल के एसिम्प्टोट्स आ जाएँगे। इस तरीके से आप एसिम्प्टोट्स निकाल सकते हैं। सो it is done. चलिए अगला कंसेप्ट मैं लेकर के आया हूँ। अगला कंसेप्ट लिखिए, volume, volume of solid generated, volume of solid generated by the revolution, the revolution of cardioid, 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 okay. तो देखिए कार्डियोइड अगर रोटेट करता है, है ना, तो उसका जो वॉल्यूम जनरेट होता है उसका फॉर्मूला लिख लो कितना होता है। वॉल्यूम जनरेट होता है अल्फा से लेके बीटा, ये इनिशियल एंगल है, ये फाइनल एंगल है, और इसका फॉर्मूला कितना होता है, two by three pi R cube, okay. और केवल साइन थीटा डी थीटा आपको याद करना है, क्योंकि ये तो आपको याद होगा, टेंथ क्लास में आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा, four by three pi R cube का आधा, हेमिस्फीयर का volume two by three pi R cube sine theta d theta. आप इसको क्वेश्चन, इस फॉर्मूले को आप याद कर लीजिए। तो ये आपको क्या दे देगा, ये वॉल्यूम ऑफ द कार्डियोइड दे देगा आपको, ठीक है ना। So volume of the cardioid का मेन फार्मूला आपके पास में यही होता है, अल्फा से लेके beta two by three pi R cube sine theta d theta, इसको नोट कर लीजिए। तो चलिए देखते हैं वॉल्यूम ऑफ द कार्डियोइड के जो कंसेप्ट, कंसेप्ट पर जो बेस क्वेश्चन आए हुए हैं आपके एग्जामिनेशन में, उनको उठाते हैं। किस तरीके का क्वेश्चन आया हुआ देखते हैं दोस्तों। तो आपके पास क्वेश्चन आया है एक, the volume of the solid generated by the revolution of the cardioid, मतलब आपको बताना है कि volume of the solid Volume of the solid generated generated by the by the revolution by the revolution of by the revolution of a cardioid cardioid r equals to a 1 plus cos theta, r equals to a 1 plus cos theta, ठीक ना, about the initial line, 1 plus cos theta about the initial line. चलिए देखिए, समझिए क्या है, ये आपके पास में एक्सेस दी गई है, ओके, ये आपका कार्डियोइड हुआ करता है कुछ इस तरीके से ये, ओके। आपको क्या है, देखिए यहाँ पर ये इनिशियल लाइन है, इसके अबाउट में आपको रोटेट कराना है। तो शुरुआत में थीटा इक्वल टू कितने डिग्री है, जीरो डिग्री है। आपको जो है इसको रोटेट करा करके पूरा <coughs> अबाउट द इनिशियल लाइन आपको इसको पूरा रोटेट करा करके जो है ले करके आना है कुछ इस तरीके से। तो ये देखिए किस तरीके का शेप जनरेट करेगा जब आप इसको इनिशियल लाइन में पूरा का पूरा रोटेट कर देंगे। तो volume of the solid generated by the revolution of a cardioid about the initial line, about मतलब इनिशियल लाइन के आर पार आप इसको कर देंगे तो कुछ इस तरीके का ये थ्री डी शेप जनरेट करेगा। मतलब यहाँ से घुमाना शुरू किया, आप इसको नीचे तक लेके आए तो टोटल एंगल आपने कितना घुमा दिया इसको, इसको आपने पाई रेडियन से घुमा दिया है, रोटेट कर दिया है। तो अब आपको इसका वॉल्यूम निकालना है। देखिए कैसे निकालते हैं। तो इसका वॉल्यूम मैंने आपको पढ़ाया अभी, कितना होता है volume, two by three pi R cube, यहाँ अल्फा से लेके बीटा होता है, और यहाँ पर कितना होता है साइन थीटा और डी थीटा होता है। तो चलिए सॉल्व करता हूँ मैं इसको। वी की वैल्यू <coughs> देखिए टू कांस्टेंट है, थ्री कांस्टेंट है, पाई कांस्टेंट है, ओके। आपके पास आर की वैल्यू दी गई है A one plus cos theta, तो ए भी बाहर आ जाएगा, केवल कितना आएगा देखिए <coughs> ए का क्यूब बाहर आएगा, because are cube करना है तो ए का क्यूब बाहर आ गया, ओके। और ये देखिए ये कितना आ गया, वन प्लस कॉस थीटा का होल क्यूब, और यहाँ पर कितना आ गया sine theta d theta, one plus cos theta का whole cube sine theta d theta. देखिए लिमिट लगा दीजिए जीरो से लेके कितना है पाई है। अब आप वन प्लस कॉस थीटा को टी ले लेंगे तो साइन थीटा डी थीटा कितना बन जाएगा, डी टी बन जाएगा, वो भी माइनस साइन के साथ में। तो मैं इसको लिख सकता हूँ minus two by three pi, okay, A cube, okay. Limit देखिए वन प्लस कॉस थीटा को आपने टी माना है तो वन प्लस कॉस जीरो कितना हो जाएगा, कॉस जीरो कितना होता है भाई, वन होता है, तो वन प्लस वन कितना हो गया, टू हो गया, और कॉस पाई कितना होता है माइनस वन, तो ये तो टू था, और ये कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा, ओके। और ये माइनस साइन बैठा हुआ है, ये कितना हो गया टी क्यूब, और sine theta d theta minus d t, तो डी टी बाहर माइनस बाहर जा चुका है, ये डी टी हो गया। चलिए अब इसको सॉल्व करना तो बहुत आसान है, फिर भी मैं कर देता हूँ सॉल्व, कोई दिक्कत नहीं है। आइए इसको कैसे सॉल्व करेंगे देखेंगे। <coughs> देखिए कैसे सॉल्व करते हैं ये। तो माइनस को अगर आप डिसॉल्व कर लेते हैं लिमिट में तो लिमिट चेंज हो जाएगी तो ये बन जाएगा two by three pi a cube और लिमिट कितनी बन जाएगी जीरो से लेके टू और ओनली टी की पावर फोर अपॉन में फोर बाहर आ जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि इंटीग्रेशन कर दिया है मैंने तो फोर बाहर आ गया देखिए यहाँ पे। अब इसको मैं सॉल्व करता हूँ तो two by three into four three four जा ट्वेल्व हो गया, पाई ए क्यूब हो गया। लिमिट रख दीजिए टू की पावर फोर कितना होता है, सिक्सटीन होता है, और सिक्सटीन टी की पावर फोर बाई फोर तो बाहर आ चुका है। चलिए इसको सॉल्व कर देते तो दो से कितने बार हो गया, छः बार, दो से तीन बार और दो से कितना आठ बार हो गया। सो आंसर कितना हो गया, eight pi a cube by three. तो ये है कार्डियोइड का वॉल्यूम जो जनरेट हुआ है, okay, eight pi a cube by three. तो मेनली आपको कुछ मिला कि ये फॉर्मूला जो मैंने आपको बताया है वो याद करना, उसी पर बेस क्वेश्चन आता है। अल्फा से लेके beta two by three pi r cube, okay, two by three pi r cube और कितना होता है साइन थीटा डी थीटा। यहाँ पर आपके पास में जो रेडियस दी होगी आर फंक्शन वो रख दीजिएगा, आपके पास आंसर आ जाएगा। सो this is done. चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो आया है इंटीग्रेशन का। इंटीग्रेशन का एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, e to the power sine x x cos cube x minus sine x upon cos square x d x है। इसको इंटीग्रेट करना कैसे करा, इसको इंटीग्रेट देखिए आपके सामने, ई की पावर साइन एक्स है, मैंने कॉस स्क्वायर एक्स को डिवाइड कर दिया तो ये बन गया एक्स कॉस एक्स, और इधर कॉस एक्स को डिवाइड किया तो क्या बन गया सेक एक्स टेन एक्स। अब मैंने इसको इसके साथ एक पार्ट ये ले लिया, एक पार्ट ये ले लिया, मैंने ब्रेक कर दिया तो ई की पावर एक्स, ई की power sine x x cos x और माइनस ई की power x sec x tan x. अब देखिए यदि यहाँ पे एक्स को मैं आगे लेता हूँ, एक्स ई पी की power x cos x d x, मैंने इसको हाथ नहीं लगाया। अब देखिए यहाँ पर यदि मैंने इसको फर्स्ट ले लिया और इसको सेकंड ले लिया तो ऐसा करने पर क्या हो रहा है, फर्स्ट लेने पर ये हो गया ई की power x second, first into second function का integration sec x tan x का कितना हो गया सेक एक्स माइनस ई की पावर साइन एक्स का डिफरेंशिएशन ई की पावर साइन एक्स हो जाएगा और ये कॉस एक्स हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा कॉस एक्स का है और फिर सेक एक्स टेन एक्स का सेक एक्स डी एक्स, जिससे कि ये क्या हो गया कैंसिल हो गया। तो आपके पास केवल अंदर क्या बच गया, आपके पास बच गया अंदर ई की पावर एक्स और डी एक्स, ये बन चुका है, ठीक है ना, ई की power sine x d x. चलिए ई की power sine x d x ये आपके पास में इंटीग्रेशन यहाँ तक बच चुका था। देखिए मैंने इसको लिख दिया एक्स ई की power sine x cos x d x minus मैंने ब्रेक कर दिया तो ई की power sine x sec x और प्लस ई की power sine x into one, कुछ नहीं बचा मतलब मैंने वन ले लिया है डी एक्स। अब देखिए इनको बिल्कुल हाथ मत लगाइए, मगर इस वाले पार्ट का जो लास्ट वाला पार्ट है उसका इंटीग्रेशन कर डालिए। तो क्या होगा देखिए एक्स ई की power x sine x cos x d x minus e की पावर एक्स सॉरी ई की power sine x into sec x plus e की power sine x into first function into second का इंटीग्रेशन एक्स आ गया minus integration of integration of differentiation of first function e की power sine x cos x और फर्स्ट का इंटीग्रेशन एक्स डी एक्स। चलिए इसको ओपन कर दीजिए तो ये कितना, ये तो ये ऐसे का वैसे ही रहेगा, ये भी वैसे का वैसे ही रहेगा, प्लस एक्स ई की power sine x minus इसको ओपन कर देंगे एक्स ई की पावर एक्स कॉस एक्स और साथ में यहाँ पे एक्स भी बचेगा, ये जो मैं लिखना भूल गया, एक्स भी बचेगा। अब देखिए ये और ये दोनों एक दूसरे क्या कर दिए, कैंसिल कर दिए, मतलब ये जो टर्म है इस टर्म से कैंसिल हो गया, केवल आपके पास ये बच चुका है ई की power sine x sec x के साथ और एक्स ई की पावर साइन एक्स। मैंने ई की पावर साइन एक्स यहाँ पे कॉमन ले लिया है, तो कितना बच गया मेरे पास में, मेरे पास बच गया है x minus sec x plus c, यही इसका आंसर है। तो थोड़ा लेंदी क्वेश्चन है बट कहीं ना कहीं अप्रोच लगानी पड़ती है और अप्रोच से इसके आंसर्स ऐसे क्वेश्चन के भी बन जाते हैं। Okay, so this.